बच्चों, नमस्कार। बच्चों, हम लोग अक्सर अपनी बोलचाल में भरण पोषण शब्द का इस्तेमाल करते हैं। भरण का मतलब ये होता है जैसे कोई खाली जगह है, उसको हमने भर दिया, वो तो हो गया भरण। और पोषण का मतलब ये होता है कि जिस चीज़ की ज़रूरत है, उसकी हम ठीक से सम्यक प्रकार से आपूर्ति करें, तब उसको हम संपोषित करना या पोषण कहते हैं। और जब यह काम हम ठीक से नहीं कर पाते हैं तो वहीं पर कुपोषण की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। यानी जो हमारी शारीरिक आवश्यकताएँ हैं, अगर उनका, उनकी जो ज़रूरतें हैं, उनको हम ठीक से पूरा नहीं कर पाते हैं, उनको हम नहीं दे पाते उन तत्वों को तो वो कुपोषण की स्थिति पैदा करती हैं। और जब कुपोषण की स्थिति होती है तो बहुत सारी बीमारियाँ पैदा होती हैं। तो कुपोषण क्या है? कुपोषण क्यों होता है? और उनसे क्या हमारी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं? इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। हमारे बीच में हैं सर्वेश शुक्ला जी। तो शुक्ला जी, हम आपका स्वागत करते हैं, स्वागत सवाल से करते हैं कि ये कुपोषण जो है, ये क्या है और पोषण क्या है?
प्यारे बच्चों, हमारे शरीर को चलने के लिए, उसकी वृद्धि के लिए हम लोग आहार लेते हैं। और यदि वह आहार संपूर्ण मात्रा में हमारे शरीर को मिल रहा है, जिससे हमारे शरीर का संपूर्ण विकास हो पा रहा है तो हमें पूरे पोषक तत्व मिल रहे हैं और पोषण प्राप्त हो रहा है। परंतु यदि उस आहार में कुछ कमी हो जा रही है, शरीर की वृद्धि सही से नहीं हो पा रही है, मानसिक विकास सही से नहीं हो पा रहा है तो वो कुपोषण हो रहा है और हमारे शरीर को पूरी तरीके से पोषण प्राप्त नहीं हो पा रहा है। इसी को हम लोग कुपोषण कहते हैं कि शरीर को जो आवश्यक विटामिन, मिनरल, कार्बोहाइड्रेट, वसा आदि प्राप्त होना चाहिए, वो प्राप्त नहीं हो पा रहा है तो इसको हम लोग कुपोषण कहते हैं।
हम्म हम्म। जी। अच्छा भैया, आप अभी बात कर रहे थे आहार का, तो आहार जिससे हमें पूरा पोषण मिलता है, तो संतुलित आहार में क्या क्या चीजें होती हैं? क्या क्या मिलता है?
संतुलित आहार में अगर वैज्ञानिक दृष्टि से देखा जाए तो उसके नाम है जैसे विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज लवण इत्यादि।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हमारे शरीर को जिस मात्रा में चाहिए उस मात्रा में अगर हम अपने भोजन के रूप में ले रहे हैं तो वो एक संतुलित आहार कहलाता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब सवाल यह है कि ये कैसे समझ में आया कि हमें मिनरल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, विटामिन में क्या है?
जी। हाँ, कौन तत्व कहाँ से मिलेगा, है ना?
जी जी जी।
तो ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि कौन कौन तत्व, चाहे विटामिन है, चाहे प्रोटीन है, चाहे वसा है, चाहे आयरन है, चाहे कार्बोहाइड्रेट है, ये चीजें हमें जब हम भोजन लेते हैं तो हमें किन किन चीजों में मिलती है, ये हमको बताइए।
देखिए, हम लोग शुरू करते हैं एक संतुलित आहार की थाली से कि एक थाली में ऐसा क्या-क्या हो कि उसको हम ये माने कि हमारी थाली संतुलित आहार युक्त थाली है।
चलिए। हम्म। हम्म।
जैसे हम लोगों को रोटी, चावल,
हम्म।
ये एक हमारा कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की पूर्ति करने में सक्षम है।
हम्म। अच्छा।
उसके साथ हम लोग आलू लेते हैं, इसमें भी कार्बोहाइड्रेट होता है।
हम्म। हम्म आलू आप लाए भी हैं ये?
हाँ, ये देखिए आलू है हमारे पास।
हाँ? हम्म।
और फिर आता है हरी सब्जियां, जैसे ये हमारे पास ये पालक है,
हम्म। हम्म।
ये आपका बथुआ है,
हम्म।
ये देखिए लौकी है।
हम्म हम्म।
तो इस तरीके से ये पत्ते पत्ता गोभी है अपने साथ, ऐसे बहुत सी चीजें हैं।
ये पत्ते गोभा भी है, पत्ता गोभी भी है। हम्म। हम्म, हाँ मटर है, सेम है, शिमला मिर्च है।
तो ये सब चीजें हरी सब्जियों में आती हैं।
हम्म।
और जो भी हमारे, इसके लिए जरूरी नहीं कि महंगा चीज खाएं तभी हमारे शरीर की आवश्यकताओं की पूर्ति हो पाएगी।
हम्म
हमारे आसपास उगने वाले जितनी हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, हरी धनिया है, तो इन सब चीजों को हम इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर एक चीज होती है वसा।
हम्म।
तो हमारे, आप देखेंगे परंपरा में पड़ा हुआ है कि तेल घी में सब्जी छौंकी जाती है, तो वो इसीलिए है कि तेल घी भी हमारे शरीर के लिए उतना ही आवश्यक है जितनी हरी सब्जियां और ये आलू, दाल, चावल, रोटी, ये सब जितना आवश्यक है उतनी ही हमारे लिए आवश्यकता वसा की भी है।
हाँ। मतलब यह है कि वो खाली स्वाद के लिए नहीं है, पोषण के लिए भी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
और उसके पूर्ति से हमारे शरीर को एक ढांचा जो होता है उसको सुंदरता प्रदान करने का काम भी वसा करता है।
हम्म हम्म।
उसमें एक टेक्सचर लाता है शरीर में, जिससे कि आपके चेहरे पे थोड़ा सा ग्लो आता है और लगता है हाँ, और शरीर को थोड़ा सा भरा पूरा लगता है शरीर।
हम्म हम्म। चमक। हम्म हम्म शरीर तेजवान लगता है।
जी जी जी।
हाँ, दुबले पतले भी नहीं रहेंगे, भरी भरी शरीर होगी।
जी।
हाँ।
इसके साथ ही हमारे भोजन में सलाद बहुत आवश्यक तत्व है।
हम्म।
उसके लिए जैसे हमारे पास मूली उपलब्ध रहती है आराम से, गाजर उपलब्ध रहती है, उसी के साथ ही हमारे पास जैसे चुकंदर है, ये टमाटर रहता है अपने पास।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और सलाद में भी हम लोग कई चीज़ों का ध्यान रखते हैं, जैसे नींबू है।
हाँ नींबू हाँ।
तो हम लोग इन सब चीज़ों का ध्यान इसलिए रखते हैं कि सलाद में भी हमारा जैसे विटामिन सी।
तो भैया ये नींबू जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ये खाली उसको खट्टा करने के लिए कि इसमें भी कोई पोषक तत्व है?
<laughs> बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने।
हम्म।
हमारा जो जितने भी हमारे पूर्वज थे उन लोगों ने जब एक सिस्टम बनाया तो उसमें पूरे एक ऐसा आहार बनाया जिसमें कुछ ना कुछ हो ज़रूर, और उसको अपने आहार में उन्होंने डाला है।
हाँ। अच्छा।
भले ही उस समय ये विटामिन सी और कार्बोहाइड्रेट की कल्पना ना रहती हो, लेकिन वो भी शरीर के लिए आवश्यक है, इस दृष्टि से डाला गया।
हाँ, हाँ। हम्म।
अब जैसे आपने नींबू की बात की, तो नींबू हमारे शरीर में विटामिन सी की पूर्ति करता है और विटामिन सी से सर्दी, जुकाम, इस तरह से जितने रोग होते हैं ये दूर हो जाते हैं।
हम्म। हम्म, अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
अब जैसे हमारे पास एक है फल, हमारे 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 भोजन में हमेशा एक कल्पना की गई कि एक ना एक फल अवश्य रहे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उसमें जैसे अपने पास केला है, संतरा है, अनार है, पपीता है, तो ये सब अंगूर भी है, तो ये सब खनिज लवण, प्रोटीन, इन सब की पूर्ति करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अंगूर भी है। हाँ। हम्म।
खनिज लवण, मिनरल, विटामिन, इन सब की पूर्ति करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
और एक अपने यहाँ बहुत पुरानी परंपरा रही है दूध पीने की।
हम्म।
तो दूध को तो संपूर्ण आहार इसीलिए कहा गया है कि उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, वसा भी होता है, प्रोटीन भी होता है, विटामिन्स भी होते हैं।
हम्म हम्म।
तो इसलिए ये कहा गया कि अगर आप एक एक गिलास दूध प्रातःकाल और एक गिलास दूध सायंकाल अगर पीते हैं तो आपको काफी मात्रा में शरीर के पोषक तत्व प्राप्त हो जाते हैं।
हम्म हम्म। मतलब यह है कि अगर भोजन में कोई पोषक तत्व तो कम भी रह गया है तो उसकी पूर्ति हमारा दूध कर देता है।
बिल्कुल बिल्कुल। अब देखिए, जैसे हम लोगों को ये कहा गया कि दाल अवश्य होनी चाहिए और दालों में भी विविधीकरण किया गया।
हम्म। हम्म।
जैसे हमारे पास इसमें राजमा है, उड़द है, मटर है, चना है, इनके ही तो साबुत रूप में है, तो इनको अंकुरित करके हम लोग अगर जब प्रयोग करते हैं तो उसके तत्व बढ़ जाते हैं।
उड़द है। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और ये परंपरा अपने यहाँ डाली गई कि आप प्रातः काल उठकर अंकुरित चना, जैसे ये रखा हुआ है आपका अंकुरित चना, इसमें ऐसा अंकुर निकल आता है ये, तो अंकुरित होने से शाम को भिगो दें और अपना दूसरे दिन शाम तक इसमें अंकुरित फूटने प्रारंभ हो जाएँगे।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। शाम को भिगो दें दूसरे तीसरे दिन में। हाँ। हाँ तो एक दिन बाद ले।
हाँ, एक दिन बाद प्रातः काल ने।
हम्म।
अब जैसे ये आपकी मूंग है, मूंग इतनी सुपाच्य मानी गई है अंकुरित कि आप इसको खाइए तो आपको कभी पेट की समस्याएँ होंगी ही नहीं, और शरीर के सभी तत्वों को आ,
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हाँ पूर्ति करेगा।
मतलब कि पूर्ति करेगा और पेट आपका साफ रखेगा।
हाँ हाँ। हाँ।
अब जैसे ये मेथी है, मेथी शुगर के जो आजकल एक बहुत बड़ी बीमारी अपने सामने आ रही है, उसकी पूर्ति के लिए अंकुरित मेथी का प्रयोग सुबह नाश्ते में करें, तो इससे
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
इस तरीके की परंपरा बनाई गई हमारे यहाँ कि हमारे भोजन में संतुलित आहार होना चाहिए।
हम्म, मूंगफली का दाना भी होता है।
मूंगफली का दाना है, अब दालों में जैसे ये मूंग की दाल है या अरहर की दाल है, ये मसूर है, ये आपकी उड़द की है, तो ऐसे करके बहुत सारी चीजों का समन्वय हमारे थाली में रहता है।
हम्म। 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 मतलब यह है कि दालों को चाहे तो हम अंकुरित रूप में खड़े ही ले लें या तो हम उसका दाल बना करके उसके इस्तेमाल करें, इसका हमारे भोजन में विशेष इसकी जरूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल। अब तो एक ऐसा भी प्रचलन आ गया है, क्योंकि हम लोग अब मानसिक और शारीरिक मेहनत ज्यादा कर रहे हैं इस समय, और बच्चे भी हमारे पढ़ाई में बहुत उनके ऊपर बोझ है कि ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है, तो ऐसा अब एक हम लोग सबसे अनुरोध कर रहे हैं कि आप लोग भोजन के साथ भी सलाद लीजिए और सलाद में अंकुरित दालें लीजिए।
हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा।
अब आजकल ये प्रचलन आ गया है, कई जगह हमने उसको प्रयास किए।
हाँ, पहले लोग सुबह नाश्ते में ले लेते थे केवल।
पहले सुबह सिर्फ नाश्ते में ही लेते थे, लेकिन अब नाश्ते के साथ भोजन में भी थोड़ा सा अंकुरित चीजें लीजिए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो जो दालें हम लोग खा रहे हैं वो तो लें ही, साथ में थोड़ा बहुत अंकुरित चीजें भी सलाद में, अंकुरित चना हो, मूंग हो, मेथी हो, तो इसको हम लोग सलाद में ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अब जैसे अंगूर है या संतरा है, मौसमी फल, जिस मौसम में हम लोग हैं उस मौसम में आने वाले फल प्रकृति स्वतः उत्पन्न करती है, इसलिए कि आप इनको खाइए और अपने शरीर को स्वस्थ एवं निरोग रखिए।
हम्म। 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 जो फल हो। हम्म हम्म। हम्म। पोषित करिए ठीक से।
जी जी।
अच्छा भैया, इस चीज़ें तो आपने बताया कि इतनी इतनी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और इससे हम हमारे शरीर को पूरा पूरा पोषण मिलेगा, लेकिन यदि नहीं मिला, मान लीजिए किन्हीं कारणों से हम नहीं ले पाए, तो कुपोषण की स्थिति होगी, और जब कुपोषण होगा तो समस्याएं क्या क्या हमारे सामने आएंगी?
देखिए, समस्याएं बीमारी के रूप में परिलक्षित होती हैं।
हाँ।
और उसके पहले हम आपको थोड़ा सा एक ये बता दें कि इनकी कमी तो हो, पूरी कहाँ से की जाए।
हाँ। पूरी कहाँ से करें? हाँ, हाँ।
जैसे अपने बीच में एक ये चार्ट भी है, दूध, फल, दालें, सलाद, रोटी, चावल, घी, तेल, नींबू, हरी सब्जियां,
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। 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 हम्म। हाँ, ये सब आपने दिखाया कि ये सब तो हमको लेना चाहिए।
ये सब हमें लेना चाहिए।
हम्म।
और इनकी कमी से जो रोग होते हैं, जब इनकी कमी होती है तो रोग कुछ परिलक्षित होते हैं।
हाँ। हम्म।
वो कुछ प्रमुख रोगों के बारे में हम आपको बताना चाहेंगे।
हम्म।
जैसे सूखा रोग होता है।
हम्म।
सूखा रोग में शरीर बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है, अस्थियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, चेहरे पे मुरझापन, अजीब सा वो बनावट भी सही सही से नहीं आ पाती है शरीर की, थका थका लगेगा।
हम्म। हाँ शरीर थका थका लगेगा। जी।
ये बच्चों को बहुत जल्दी होता है तो छोटे बच्चों को ज़्यादा होता है, बच्चे कोमल भी होते हैं।
हम्म। बच्चे कोमल होते हैं। जी। हम्म।
तो इसमें माँ का दूध और प्लस ऊपर से आहार, और अगर माँ का दूध नहीं मिल पा रहा है बच्चों को, थोड़े बच्चे बड़े हो गए हैं, तो फिर अपना गाय का, भैंस का दूध, इनके साथ जो भी जैसे दलिया है, इस टाइप से उनको देना चाहिए, रवा का हलवा, हाँ जब थोड़े बड़ा हो जाए, ताकि उनको पौष्टिक तत्व मिलते रहें।
हम्म। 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 बच्चे जब थोड़ा बड़े हो जाए। हम्म हम्म। हम्म।
साथ में जूस, फल, जैसे अगर मान लो बच्चे को दिक्कत होती है तो केले को गूंद लें, पपीते गूंद लें, अनार का रस दें, तो इस टाइप से उनको आहार दिया जाना चाहिए
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। पूरा कर सकते हैं मतलब पूरा आहार कह सकते हैं।
पूरक आहार के रूप में।
हम्म।
अब जैसे विटामिन ए की कमी से एक रोग होता है, उसे रतौंधी कहा जाता है।
हम्म।
रतौंधी में क्या होता है कि जब जैसे जैसे शाम ढलती है तो उसकी दृष्टि स्वतः कमजोर होती चली जाती है।
हम्म।
अब विटामिन ए की पूर्ति के लिए हमें आम खाने चाहिए, पपीता खाना चाहिए।
हम्म।
जो पीले पदार्थ होते हैं उन सभी पदार्थों में, जैसे गाजर अपने पास रखी है, गाजर खानी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन सब पदार्थों में विटामिन ए बहुतायत मात्रा में पाया जाता है और इसकी कमी से हम रतौंधी से बच सकते हैं।
अच्छा। हम्म मतलब इसका पूरा आहार लेकर के। अच्छा।
जैसे बेरी बेरी है, ये विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है।
हाँ। हम्म।
इसमें भी आपकी त्वचा और हड्डियां सीधे सीधे प्रभावित होती हैं और आपको बहुत दिक्कत होती है चलने में।
अच्छा।
तो इस तरीके से अपने शरीर की बेरी बेरी रोग अगर हो जा रहा है तो विटामिन बी का सेवन लेना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
अब घेंघा रोग है, तो घेंघा रोग एक अपने यहाँ नमक का जो हम लोग प्रचलन करते हैं, इसमें आयोडीन की मात्रा अगर कम हो जाती है तो घेंघा रोग होता है।
हम्म। हम्म।
तो हमें घेंघा रोग की पूर्ति के लिए विटामिन युक्त नमक का प्रयोग करना चाहिए।
जी। घेंघा रोग से मुक्ति के लिए।
जी जी।
हम्म।
और अगर लगातार लेते रहते हैं तो विटामिन आयोडीन अगर लगातार लेते रहते हैं तो हमें घेंघा रोग नहीं होता है।
हम्म तो घेंघा नहीं हो हम्म।
अब रिकेट्स है, रिकेट्स ये हड्डियों की एक रोग होता है जिसमें हड्डियां मुड़ जाती हैं, अजीब से शेप हो जाता है, लचीली हो जाती हैं, कमजोर हो जाती हैं।
हम्म। लचीली हो जाती है, कमज़ोर हो हम्म हम्म। हाँ।
तो इसके लिए हमें विटामिन डी, विटामिन सी, इन सब चीज़ों को लेना चाहिए ताकि हम उससे पूर्ति कर सकें।
हम्म। जी। अच्छा।
स्कर्वी रोग होता है, तो स्कर्वी रोग में भी यही समस्या है कि अगर हम पोषक तत्व सही से नहीं ले रहे हैं तो हमारी त्वचा खराब हो जाती है और त्वचा खराब होने की वजह से शरीर के डिजाइन सही नहीं रहता है और देखने में सुंदर नहीं लगता है।
हम्म।
तो हमें इसके लिए भी विटामिन सी वगैरह लेना चाहिए।
अच्छा।
तो ये आपने आज समझा कि हमारे शरीर में अगर संतुलित आहारों की पूर्ति ना हो पाए तो कुपोषण हो जाता है और कुपोषण को दूर करने के लिए हमें संतुलित आहार में भोज्य पदार्थ लेने चाहिए।
हाँ। हम्म हम्म। मतलब यह है कि अगर पोषण सही होगा तो कुपोषण की समस्या आएगी ही नहीं। और हमको इसके लिए ज़रूरी नहीं कि बाज़ार में बिकने वाली चीज़ें हम ढूंढें, हमारे घर के, हमारे भोजन में ही सारी चीज़ें मिल सकती हैं। खाली इसके लिए हमें सावधानी बरतने की बात है। तो बच्चों, आपने ये जान लिया कि हम अपने शरीर का अच्छा पोषण कैसे कर सकते हैं, या जो है पौष्टिक आहार हमारा कैसे हो सकता है क्या क्या चीज़ें उनमें चाहिए, और इनके ना होने से क्या समस्याएँ होती हैं, ये भी आपने जान लिया। तो पोषण और पोषण दोनों बातें आपको बता दी गई। हमें उम्मीद है कि आपको ये हमारी बातें समझ में आ गई होंगी। हम इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
नमस्कार।